त्योहारी मांग और सरकार की तरफ से फ्री राशन स्कीम को तीन महीने के लिए बढ़ाए जाने के बाद से गेहूँ की कीमतों में तेजी देखी जा रही है। फिलहाल गेहूँ का भाव पच्चीस सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल दर्ज किया गया है, जो सितंबर में अब तक का सबसे ज्यादा भाव है। सितंबर के दौरान कीमतों में निचले स्तर से करीब दो फीसद का उछाल आ चुका है। फ्री राशन स्कीम के तहत हर महीने सरकार 80 करोड़ लोगों को पाँच पाँच किलो अनाज देती है और उसके लिए सरकारी स्टॉक से अनाज की सप्लाई होती है। ऊपर से खुले बाजार में दाम बढ़ते हैं तो उसके लिए भी सरकार अपने स्टॉक से अनाज बेचती है, लेकिन सरकार के भंडार में अनाज का स्टॉक पाँच साल के निचले स्तर पर आ चुका है। ऐसे में गेहूँ की किल्लत होने की आशंका बढ़ गई है, जिस वजह से कीमतों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। पिछले एक साल के आंकड़ों पर नजर डालें तो कीमतें बढ़ी हैं। अगर गेहूँ और आटे की कीमतों के एक साल पहले के भाव के हिसाब से तुलना करें तो एक साल में गेहूँ की कीमतें पंद्रह फीसद तक बढ़ चुकी हैं, जबकि आटे की कीमतें एक साल में बीस फीसद तक बढ़ी हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि देश में घरेलू सप्लाई को बढ़ाने के उद्देश्य से सरकार ने पिछले हफ्ते एक बड़ा फैसला लिया था। सरकार ने उस समय कहा था कि वो जरूरत पड़ने पर जमाखोरों के खिलाफ कार्रवाई करेगी ताकि घरेलू सप्लाई को बढ़ाया जा सके। सरकार ने यह भी कहा था कि केंद्र व्यापारियों द्वारा गेहूँ के स्टॉक का खुलासा करने और घरेलू उपलब्धता बढ़ाने के लिए स्टॉक सीमा लगाने जैसे कदमों पर विचार कर सकती है। तो फिलहाल बाजार में हो सकता है कि गेहूँ की कीमतों को कंट्रोल करने के लिए सरकार की तरफ से ये बड़े कदम उठाए जाएँ। Bureau report, market times TV.